हमीपुर के बच्चत भवन में जिला कानून सर्विसेज प्राधिकरन द्वारा पैरा लीगल वॉलिंटियर्स के लिए एक दिवस्य रिफ्रेशर कोर्स का आयोजिन किया गया इसका शुबारम जिला एवं सत्र नियाधीश पदम सिंग ठाको ने किया इस अवसर पर जिला एवं सत्र नियाधीश पदम सिंग ठाको ने कहा कि नेशनल लीगल सर्विसेज एथर्टी द्वारा दो हजार नौ में पैरा लीगल वॉलिंटियर्स की स्कीम आरम की गई थी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कानूनी जानकारी उपलब्द कर पाए इसके साथ ही निशुलक कानूनी साहिता के लिए साधे कागज पर जीला लीगल सर्विसेज एथर्टी को भी आवेदन किया जा सकता है स्कीनोरी तक दोहिं विवागों से आए लसी निधी नियों ने इन लोगों को पूरन लूप से परसिक्षित किया और लूबहिं अवगत कर आया ताकि ये यहां से जो भी इनोंने ग्यान क्रा Евत्रापक्त किया है सरकार की स्कीमों के बारे में जानकारी हासीं थे जन जन पर्क पहुंचांग, जिनके लीय कानूम, स्कीम्ण औरilde का ब्रफिंगर जो बणी हैं, इसका फाइदा 45 व्यक्तियों तकते पुंचे NFL को अमद नगा रिखते हुए, हम समय समय पर इसा पर्शिक्शन करवाते रहते हैं ताकि जो हमारे पेरा लीगल वालेंटियर हैं वो एक अच्छी अपना कारेक परनाली को निभा सके और इस कारेक जो हमारे लीगल एड सर्वीसिज अथरॉर्डीज कमेटीज के सहता परतान की जाती है उन स्कीम्स के बारे में लोगो इस सबसर पर जिला लीगल सर्वीसिज अथरॉर्डी की सचिव दिव्या जोती प्रटियाल ने पैरा लीगल वालेंटियर्स के दायतों के बारे में विस्तर जानकारी दी एडवोकेट S.K. डोगरा ने सूचना के अधिकार अधिनियम पर चर्चा की तो वहीं एडवोकेट रेखा शर्मा ने शिक्षा का अधिकार अधिनियम की जानकारी दी इस मौके पर वरिष्ट सिवल जाज एवं सीजियम अभे मंडियाल ने प्रतिबागियों का मागदर्शन किया और अपने अपने ख्षेतर में बहतर कारे करने के लिए उन्हें प्रेरिद भी किया यह जो हमने पैरा लीगल वॉलेंटियर्स के लिए ट्रेडिंग आज आयोजन किया है यह स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से हमें डारेक्शन था कि जो भी हमीदपूर डिस्ट्रिक्ट में जो भी जित्ते भी पैरा लीगल वॉलेंटियर्स हैं सबडिविजि पे पी एलवीज का जो है वो हमने स्टार्ट किया था और अब हम इनको सब परचायत में पी एलवीज जाकर ग्रास्टूर्ट लेवर पे जो है वो लोगों को लीगल ली अवेर करते हैं तो उसी उनकी नौलेज को ब्रश अप करने के लिए उने डिफरिंट डिफरिंट जो है वो हमने आज की ये ट्रेनिंग में टॉपिक्स रखी गए